गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का जो हमारा रिवीजन का टॉपिक है वो क्या है? steel poles. ठीक, steel poles. कल हमने क्या चीज़ देखा था? कल हमने देखा था वुड पोल्स को। देखिए steel poles क्या होता है कि steel poles जनरली वहाँ यूज होते हैं जहाँ पर हम लोग जो है कि वुड पोल का यूज़ करते हैं, और इस प्रकार के जो पोल होते हैं वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में यूज होते हैं। ठीक है, और इंडिया में लगभग जो है कि ये 200 मीटर तक के स्पैन और लो वोल्टेज और हाई वोल्टेज और high voltage up to 66 KV तक के लिए इस प्रकार का पोल्स का हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक, तो जैसा कि हमने कल देखा था कि जो steel poles होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के। कौन कौन से? तो पहला होता है हमारा जो है ट्यूबलर steel pole, जिसको हम नलिकाकार इस्पाती खंभ के नाम से जानते हैं। दूसरा होता है हमारा सॉलिड steel poles और तीसरा होता है लैटिस steel poles. ठीक, तो पहला हम पहला हम देखते हैं किसके बारे में, ट्यूबलर steel poles के बारे में। तो देखिए ट्यूबलर steel poles जो है स्टील का बना हुआ होता है। ठीक है, जिसमें हम किसका यूज़ करते हैं, या तो फिर गैल्वनाइज्ड स्टील का या फिर माइल्ड स्टील का। गैल्वनाइज्ड स्टील मतलब क्या होता है, जस्तीकृत इस्पात या फिर मृदु इस्पात या फिर सॉफ्ट स्टील। तो सॉफ्ट स्टील को और हम किस नाम से जानते हैं, माइल्ड स्टील के नाम से। ठीक है, इसके बाद क्या होता है कि ये जो है जो स्टील का जो पोल्स होता है, स्टील का पोल्स जैसा कि नाम है नलिकाकार इस्पाती खंभ, यानी एक नली के आकार का होता है। ठीक है, तो steel poles जो है कि खोखला जोड़ रहित, यानी इसमें किसी भी प्रकार का कोई जोड़ नहीं होता है, तो जोड़ रहित खंभे होते हैं, जिसका मूल्य क्या होता है कि अन्य जो steel poles हैं उनकी अपेक्षा में इनका मूल्य कम होता है। यानी ये का ये जो है कि अन्य पोल्स जो steel poles हैं उनकी अपेक्षा क्या होता है, ये सस्ता होता है। और ये भार में हल्के होते हैं, तो इनका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो भी क्या होगा, ईजिली हो जाएगा। इनकी जो एवरेज लाइफ होती है वो लगभग पचास वर्ष तक होती है। और इसमें जो है कि इस्पात के खंभों का गुण विद्यमान होने के कारण आजकल इनका प्रयोग जो है बहुत अधिक होता है। ठीक है, तो इनकी जो मानक लंबाई है, इनकी जो स्टैंडर्ड लेंथ है वो कितना है, नौ मीटर और एवं साढ़े आठ मीटर तक, यानी नौ मीटर और साढ़े आठ मीटर तक की इसकी जो है कि स्टैंडर्ड लेंथ है। और नली का जो आकार है, ठीक है, इनकी नली का आकार लगभग एक सौ चालीस एम एम, एक सौ चालीस into one fourteen into 89 एम एम और दूसरा मतलब अगर जो हमारा 9 मीटर का होगा तो उसकी जो आकार होगा वो कितना होगा, उसकी जो आकार होगा वो 140 M M, one hundred fourteen M M into eighty nine M M. और जो हमारा साढ़े आठ का होगा वो कितना होगा, hundred fourteen into eighty nine into seventy six. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हमारा जो पोल होता है बेसिकली ये, ये जो है ये है बेस का, बेस का सरकमफ्रेंस, ठीक है। ये किसका है? ये है बेस का, ये है मिड का और ये किसका है? टॉप का। यानी एक ये हो गया हमारा किसका, बेस का, और ये हो गया ये मिड का, और ये हो गया टॉप का, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम 9 मीटर का अगर हम लेते हैं तो उसका बेस कितना होना चाहिए, हंड्रेड फोर्टीन एम एम, और उसका ऊपरी सिरा मतलब बीच का जो सिरा हो, बीच का जो सरकमफ्रेंस होगा वो 114 होना चाहिए, और जो टॉप होता है वो कितना होना चाहिए, 89 का। और अगर हम 8.5 यानी साढ़े आठ मीटर का अगर लेंगे तो उसका जो है base circumference 114, mid circumference 89 और टॉप सरकमफ्रेंस कितना होगा, 76 एम एम। तो ये किसका है, ये है ट्यूबुलर steel poles का। अब हम देखते हैं कि इसका लैटिस steel pole के बारे में। अच्छा, कुछ और एडिशनल फैक्ट जो है कि हम इसमें ट्यूबुलर steel poles में देख लेते हैं। तो देखिए इसका जो पहला चीज़ है कि इनकी अर्थ जो हाइट होगी, जो इन ये इनकी जो स्पैन होती है ये बेसिकली किसके लिए यूज़ होते हैं, ये 100 मीटर तक के स्पैन के लिए यूज़ किए जाते हैं। और इसमें जो मैक्सिमम वोल्टेज होता है, इसमें जो मैक्सिमम वोल्टेज हम यूज़ कर सकते हैं अप टू 11 के वी तक के लिए हम इसमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इनकी जो एवरेज लाइफ है वो कितना है, एवरेज लाइफ इसका होता है 50 साल यानी 50 ईयर्स तक होती है। और इनका जो सेफ्टी फैक्टर होता है, सेफ्टी फैक्टर ये कितना होता है, ये around two point two point five होता है। और अगर हम बात करें इसका कुछ मेरिट का, तो इसके मेरिट क्या होते हैं। सबसे पहले जैसा कि हमने देखा था कि ये क्या होंगे, ये भार में जो है कि हल्के होंगे, यानी लाइट इन क्या होगा, भार में हल्का होगा, यानी लाइट इन वेट। ठीक है, यानी ये भार में हल्के होते हैं। दूसरा क्या होता है कि इनकी जो मैकेनिकल, मैकेनिकल स्ट्रेंथ होती है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ ये कितनी होगी, ये बहुत ज़्यादा, मतलब ये वुड पोल्स की अपेक्षा क्या होगा, ज़्यादा होगा। इसके बाद वुड पोल्स की अपेक्षा इनका लाइफ, एवरेज लाइफ जो है ज़्यादा होगा। और फिर क्या होता है कि गैल्वनाइज्ड स्टील का बना होता है, जिससे इसमें क्या होगा, जंग नहीं लगेगा। ठीक है, और नेक्स्ट क्या होता है कि जो वुड पोल्स होता है, वुड पोल्स में क्या होता था, आग लगने का डर होता था। तो आग लगने की जो है इसमें क्या होगा, अ, मतलब लकड़ी की, लकड़ी के पोल की अपेक्षा इसमें आग लगने का जो है खतरा नहीं होगा। और ये क्या होते हैं, देखने में जो है सुंदर लगते हैं। ठीक है, तो ये इसका एडवांटेज है। और अगर डिसएडवांटेज की बात करें तो ये क्या होगा कि इस पर बहुत ज़्यादा अगर हम तनाव या दाब डालेंगे तो ये क्या हो जाएँगे, बेंड हो जाएँगे। ठीक है, और इसका यूज़ की अगर हम बात करें तो इनका जो है कि यूज़ हम बेसिकली वुड पोल्स जहाँ जहाँ यूज़ होते हैं तो उसकी जगह पे हम इसका यूज़ करते हैं। तो ये है किसका, ट्यूबलर steel poles का। अब हम बात करेंगे लैटिस steel poles की। ठीक, तो लैटिस steel poles क्या होता है, तो देखिए जो लैटिस steel poles होता है बेसिकली इनका जो संरचना होता है वो एंगल आयरन या फिर आई आकार का जो, अ, पत्ती होता है उसके रिवेटित, रिवेटित का मतलब क्या होता है कि एक होता है, अ, रिपीट करके, मतलब कील टाइप का होता है, उसको लगा करके या फिर इसको वेल्डिंग करके हम बनाते हैं। ठीक, ये भार में जो है कि हल्के होते हैं और इनका मूल्य क्या होता है, कम होता है। और इनकी भी जो एवरेज लाइफ है वो भी लगभग कितना होता है, 50 वर्ष होता है। और इनका जो यूज होता है हम किसमें करते हैं, वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में करते हैं। इनकी अगर हम कुछ एडिशनल फैक्टर की अगर बात करें तो इनकी जो है पृथ्वी से लगभग ऊपर की ऊंचाई, इनकी पृथ्वी से ऊपर की जो ऊंचाई होगी वो कितनी होगी, हाइट एबव ग्राउंड वो कितना होगा, ये होगा नाइन मतलब नौ से लेकर के ग्यारह मीटर तक का होता है। और अगर इसमें हम बात करेंगे ऑपरेटिंग वोल्टेज की, ठीक है, ऑपरेटिंग वोल्टेज, तो इसकी जो ऑपरेटिंग वोल्टेज होगी वो मैक्सिमम हम 11 के बी तक के लिए यूज़ करते हैं। इसमें जो स्पैन होता है, स्पैन बेसिकली कितना होता है, 150 मीटर तक के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। इनकी जो एवरेज लाइफ होती है, एवरेज लाइफ वो कितना होगा, वो लगभग 50 साल होता है, ठीक। और इनका सेफ्टी फैक्टर कितना होता है, दो। तो ये कुछ उसके जो है एडिशनल फैक्ट हैं। अगर हम बात करेंगे इसके कुछ मेरिट की, तो ये क्या होते हैं कि इनका जो भार होता है वो steel poles जो हैं, जो सॉलिड steel poles है उसकी अपेक्षा कम होता है। सॉलिड steel poles की अपेक्षा इनका इनिशियल कॉस्ट कम होता है। सॉलिड steel poles की अपेक्षा इनका ट्रांसपोर्टेशन चार्ज कम होगा, ठीक। लकड़ी के खंभों की अपेक्षा इसमें जो है कि मेंटेनेंस कम लगेगा। ये देखने में बहुत अट्रैक्टिव होते हैं, ठीक है। तो ये सब उनके क्या हैं, एक मेरिट हैं। और अगर हम बात करें इनके डीमेरिट की, तो इन, ये क्या होते हैं, ये भार, इनका जो वेट है वो वुडन पोल्स और जो ट्यूबलर पोल्स हैं उनकी अपेक्षा क्या होगा, अधिक होगा। जो वुड पोल्स है, वुड पोल्स की अपेक्षा इनका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज़्यादा होगा। इसका इनिशियल कॉस्ट जो है वुड पोल्स और ट्यूबलर पोल्स की अपेक्षा क्या होगा, अधिक होगा। और इनका जो यूज़ जो है वो इलेवन के बी तक के वोल्टेज के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसका क्या है, डीमेरिट। अगर हम बात करें इसका यूज़ के लिए, तो इसका बेसिकली हम लोग एप्लीकेशन यानी इनका यूज़ कहाँ करते हैं, तो इसका जो यूज़ करते हैं वो लो वोल्टेज के ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए या फिर जो है कि सिटी में हम इसका यूज़ करते हैं। तो ये किसका है, ये है हमारा क्या चीज़, लैटिस steel poles का। अब हम बात करेंगे किसका, सॉलिड steel poles के लिए। तो अगर हम बात करें सॉलिड steel poles का, तो देखिए सॉलिड steel poles क्या होते हैं, ये दो टाइप के होते हैं। पहला होता है मतलब एक आई टाइप का और दूसरा क्या होता है, रेल गर्डर का बना होता है, ठीक। तो पहला अगर हम देखेंगे किसका, रेल पोल्स का। तो ये क्या होते हैं कि जो रेलवे लाइन होते हैं तो रेलवे लाइन से निकाली गई पुराने रेल पटरी को खंभों के रूप में प्रयोग किया जाता है, जिनका प्रयोग 33 केवी तक के लाइनों में और 200 मीटर तक के स्पैन के लिए किया जाता था, किया जाता है। तो इससे पहले वाले जो हमने ट्यूबलर steel poles और वो लैटिस steel poles को देखा तो उसका क्या था, जो हमारा ट्यूबुलर पोल होता था वो बेसिकली 100 मीटर तक के स्पैन के लिए और 11 केवी तक के लाइन के लिए हम यूज़ करते हैं। और जो लैटिस steel poles है वो कितना होता था, 100 मीटर, 150 मीटर तक के स्पैन के लिए, और वो भी 11 केवी तक के लाइनों के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम इसका यूज़ करते थे ओवरहेड सिस्टम में, ठीक। लेकिन अगर हम बात करेंगे रेल पोल्स की, वो भी किसका, सॉलिड steel poles का, तो वो किस कितने तक के होते हैं, उनकी जो स्पैन होती है वो 200 मीटर तक का होता है, और इसमें किस कितने ऑपरेटिंग वोल्टेज तक हम इसको जो है 33 केवी तक के वोल्टेज के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये किसके बने होते हैं, तो जो हमारी पुरानी रेल पटरी होती हैं उनको जो है जब ख़राब हो जाते हैं या फिर जब मेंटेनेंस के बाद उनको जब हम वो चेंज हो जाता है तो उसको जो है लेकर के इसको बनाया जाता है। और पुराने रेल पट लाइन होने के कारण से क्या होगा, इनका जो मूल्य होगा वो कम होगा, और इनकी एवरेज लाइफ उन जो इससे पिछले जो दो पोल्स थे उनके पोल्स की अपेक्षा क्या होगा, ज़्यादा होगा, उसका दूना होता है, यानी 100 साल तक की इसकी एवरेज लाइफ होती है। और अगर हम बात करेंगे आई क्रॉस सेक्शन टाइप का, इसी का जो है कि दूसरा रूप है, तो वो क्या होता है, तो आई तो इस प्रकार का पोल्स तभी उपयोग किए जाते हैं जब रेल पोल्स उपलब्ध ना हो, और इस प्रकार के रेल मतलब जो पोल्स होते हैं रेल पोल की अपेक्षा कीमत में ज़्यादा होता है, लेकिन इसका जो मैकेनिकल कॉस्ट होगा, मैकेनिकल स्ट्रेंथ होगा, वो क्या होगा, रेल पोल की अपेक्षा कम होगा, ठीक। अब हम बात करेंगे तीसरा हमारा सीमेंट कंक्रीट पोल। देखिए सीमेंट कंक्रीट पोल बेसिकली क्या होता है कि ये उसी जगह पे बनाए जाते हैं जहाँ पर इनको क्या है, यूज़ करना होता है, यानी इनका ये जो है साइ मतलब ये उसी जगह पर बनाए जाते हैं जहाँ पर इनका यूज़ करना है इसको, जिससे इसका क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन चार्ज हम बचा सकते हैं, ठीक। तो उसी चीज़ को यहाँ पर लिखा है कि कंक्रीट के खंभे जनरली जो है कि साइट प्रतिष्ठा यानी साइट ऑफ इंस्टॉलेशन पर संरचित कर खंभों पर होने वाले ट्रांसपोर्टेशन चार्ज को क्या कर लिया जाता है, बचा लिया जाता है। लेकिन अन्य अन्य खंभों की तुलना में इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी क्या होता है, कम होता है। और ये दो टाइप के होते हैं, पहला क्या होता है हमारा पीसीसी पोल और दूसरा क्या होता है RCC pole.
ठीक, अगर हम पीसीसी पोल की बात करें तो क्या होता है कि इस प्रकार के जो खंभे होते हैं उनका निर्माण हाई प्रेशर पर सीमेंट और कंक्रीट के द्वारा होता है, जिसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ कम होगी, लेकिन इसलिए आजकल इनका प्रयोग नहीं किया जाता है। और इनके स्थान पर हम किसका यूज़ करते हैं, आरसीसी का। और RCC pole की बात करें तो RCC pole क्या होता है, तो आरसी इस RCC pole जो है, RCC pole का निर्माण स्टील की जो सरिया होती है, जो छड़ होते हैं, स्टील के छड़ से निर्मित ढांचे में सीमेंट कंक्रीट के दलित कणों को प्रबलित करके किया जाता है, जिससे इनकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ क्या होती है, अधिक हो जाती है, लेकिन साथ साथ इनका क्या मूल्य बढ़ जाता है। तो ये एक ये रहा किसका, RCC pole का। ठीक, अब हम कल देखेंगे स्टील टावर के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.